जब देश की सरकार, देश के प्रधानमंत्री, देश का कैबिनेट का आंख, नाक, कान, दिल, दिमाग, जिगर, तन, मन, धन, सब कुछ प्रधानमंत्री के एक दोस्त को बचाने में सर्पण, एकदम अर्पण कर दिया गया, समर्पण है टोटल। तो नाक के नीचे क्या हो रहा है, पीएमओ की नाक के नीचे, गृह मंत्री की नाक के नीचे क्या हो रहा है, उनको कानों कान खबर नहीं है। क्यों? क्योंकि जनाब 18-18 घंटे जाग के अपने दोस्त को बचाने के लिए संघर्ष कर रहे हैं। 18-18 घंटे, वो तो 18 घंटे तो पिछले साल की बात है, सुना अब 20-20 घंटे हो गया। यह स्थिति है देश की सरकार की। यह जम्मू कश्मीर ऐसा संवेदनशील इलाका इस देश का, इस विश्व का, वहां एक हफ्ता नहीं, एक दिन नहीं, एक महीना नहीं, 5 महीने से लगातार एक आदमी सुरक्षा बलों के साथ धोखाधड़ी कर रहा हो और जनाब को खबर ही नहीं है, साहिब को। सवाल यह उठता है, यह है आपका सूचना तंत्र, यह है आपका इंटेलिजेंस मैकेनिज्म, जिसको 5 महीने लग गए ये पता लगाने में कि आपके नाम का दुरुपयोग संवेदनशील इलाकों में हो रहा है। ये भाई साहब जो हैं Z plus सिक्योरिटी लेकर कश्मीर में घूम रहे हैं, प्रधानमंत्री के कार्यालय का कार्ड छपवा कर कश्मीर में घूम रहे हैं, आईएएस अधिकारियों को हुड़की दे रहे हैं, लोगों की ट्रांसफर पोस्टिंग्स की बातें कर रहे हैं और ऐसे संवेदनशील इलाकों में जाते हैं जहां सिविलियंस का जाना अलाउड नहीं है, सिविलियंस को वहां नहीं जाने दिया जाता। मैं और आप नहीं जा सकते, आप तो प्रेस कार्ड है तो भी नहीं जा सकते अनुमति के बगैर। उरी के जो हमारे जो पीओके के साथ जो एक लिंक करता है पुल, उस पुल तक पहुंच गए साहब। 5 स्टार होटल ललित, अभी आप लोग सब आए थे कश्मीर में तो आपने देखा था ललित कहां है। एकदम सुरक्षा की दृष्टि से बहुत ही संवेदनशील इलाके में यह होटल है जहां इनको ठहराया, ठहराया जाता है। वेरीफाइड ट्विटर हैंडल तो चलो आजकल मिल ही जाता है, उससे वो लगातार वीडियो डाल रहे हैं, अपने फोटो डाल रहे हैं, सिक्योरिटी जो उनको मिली हुई है उसकी फोटो डाल रहे हैं, लेकिन साहब को खबर ही नहीं है। साहब तो बिजी हैं, साहब किसी और को बचाने में बिजी हैं, देश को थोड़ी बचाना है उन्हें। सवाल मैं उठाऊं उससे पहले मैं आपको यह बता दूं कि Z plus सिक्योरिटी होती क्या है। आप जानते हैं, फिर भी मैं आपको बताना चाहता हूं Z plus सिक्योरिटी का अर्थ क्या है। 55 लोग आपको मिलते हैं जेड प्लस सिक्योरिटी में, 55। इसमें से 10 एनएसजी कमांडो होते हैं, ये आपकी जानकारी के लिए बता दूं। 10 आर्म्ड स्टैटिक गार्ड्स होते हैं, 6 पीएसओ राउंड द क्लॉक मिलते हैं, 24 सिपाही मिलते हैं, 2 एस्कॉर्ट्स राउंड द क्लॉक जो गाड़ी आगे चलती है, 5 वॉचर्स जो नजर रख, निगरानी रखने के लिए 2 शिफ्ट्स में 5 मिलते हैं, एक इंस्पेक्टर या सब इंस्पेक्टर, 6 फ्रिस्किंग और स्क्रीनिंग पर्सनल जो कोई भी मिलने जाएगा इस भाई साहब से, इनसे जो कि अपने आप को पीएमओ का बताते हैं, उनकी फ्रिस्किंग करेगा कि कहीं वो वेपन तो नहीं ले जा रहे या कोई ऐसा हथियार तो नहीं ले जा रहे। 6 round the clock trained drivers, 5 bullet proof vehicles, 5 bullet proof vehicles. इन सब का मंथली खर्चा अगर हम निकालें तो लगभग 33 लाख। और ये जेड प्लस सिक्योरिटी आज की तारीख में इस देश के 40 लोगों को मिली हुई। ये महत्वपूर्ण तथ्य हैं जो आप सबको जानने चाहिए। आपको मालूम है कि किस किस से इन्होंने सिक्योरिटी वापस ले ली थी। हमारे Congress के भी कई नेता थे, उनसे जेड प्लस वापस ले ली कि साहब आपको जरूरत नहीं है। अब हमें समझ में आ रहा है जरूरत किसको है, क्यों ली वापस। मान लेते हैं एक मिनट के लिए, हालांकि ये गलत है, इस आदमी ने धोखाधड़ी की है, लेकिन चलो एक मिनट के लिए मान लेते हैं कि ये वाकई पीएमओ का था, मान लेते हैं हाइपोथेटिकली। क्या पीएमओ के किसी भी अफसर को यूं इस तरह जेड प्लस सिक्योरिटी मिल जाएगी या मिलनी चाहिए? क्या मिल सकती है? ये तीन अलग अलग सवाल हैं। क्या मिलनी चाहिए, क्या मिल जाती है, क्या मिल सकती है? नियमानुसार क्या मिल सकती है, परंपरानुसार क्या मिल जाती है? ये जानना आवश्यक है देश के लिए। हमारे सबके पैसे तो खर्च हो ही रहे हैं। आप सोचिए किस तरह के व्यक्ति को यह सुरक्षा दी गई और किस स्तर से ये निर्देश आए, यह जानना बहुत आवश्यक है। क्योंकि जो आदमी सरेआम प्रधानमंत्री को धन्यवाद दे रहा है ट्विटर से, और उसका ट्विटर हमने सुना है कि इस देश में 24 घंटे सरकार का एक अंग काम करता है, सरकार का या रूलिंग पार्टी का, वो है आईटी। तो वो तो निगरानी रखते ही होंगे कि कौन प्रधानमंत्री के नाम से क्या कर रहा है। रखते हैं, रखते क्या होंगे, रखते हैं। उन्हें नहीं मालूम पड़ा क्या हो रहा है, और अगर मालूम पड़ा तो क्या 5 महीने तक किया उन्होंने, बताएं जरा। जेड प्लस सिक्योरिटी बिना दिल्ली से कोई कम्युनिकेशन गए कैसे मिली, सरकार वहां किसकी है, वहां किसका शासन चलता है, क्या वह गृह मंत्रालय से सीधे सीधे संबंधित शासन है या नहीं है, तो सबको मालूम है। फिर भी किसी को Z प्लस सिक्योरिटी मिल रही है तो या तो गृह मंत्री जी की नजर है ही नहीं, जो हो रहा है होने दीजिए, हमारा तो एक ही काम है, बार बार साबित करना कि हम चाणक्य हैं। सरकार में क्या हो रहा है, गृह मंत्रालय में क्या हो रहा है, कश्मीर में क्या हो रहा है, हमें कोई मतलब नहीं। हो सकता है इनका यही रवैया हो। अब ये व्यक्ति जब पकड़ा गया तो इनके वकील क्या कहते हैं कि भाई इनके साथ दो लोग और थे जिन्हें छोड़ दिया गया। कौन थे भाई ये दो लोग और छोड़ कैसे दिया गया? प्रधानमंत्री के नाम का दुरुपयोग हो रहा है, आपने छोड़ दिया, ये चल क्या रहा है? माफ कीजिएगा, ये कौन से टूल किट का हिस्सा है? ये सवाल पूछने की अब हमारी बारी है। 2019 की 14 फरवरी हम भूले नहीं हैं। पुलवामा में आरडीएक्स कैसे पहुंचा, यह सवाल का जवाब आज तक हमें मिला नहीं है। 40 जवान शहीद हुए, उनकी शहादत को हम यूं भूल नहीं पाएंगे। उसी कश्मीर में ठीक पांच साल बाद, ठीक चुनाव से पहले ये क्या हो रहा है? फिर पूछता हूं, ये कौन से टूल किट का हिस्सा है? हम नहीं भूले हैं कि किस तरह से डीएसपी दविंदर सिंह आतंकवादियों को लेकर जा रहे थे, उन्हें जब रोका जम्मू कश्मीर की पुलिस ने तो उन्होंने क्या शब्द इस्तेमाल किए थे, गेम मत बिगाड़ो। यह किसका गेम था? कौन इस गेम का डायरेक्टर था? क्यों डीएसपी दविंदर सिंह को जाने दिया गया? क्यों नहीं उसके खिलाफ जांच हुई? यह देश जानना चाहता है। पुलवामा, डीएसपी दविंदर सिंह और अब ये ठग जो अपने आप को पीएमओ कहो, मैं ठग तो बहुत हल्की भाषा में बोल रहा हूं, बहुत कम माइल्ड वे में इसको बोल रहा हूं। ये राष्ट्रीय सुरक्षा के साथ खिलवाड़ किसकी अनुमति से, किसकी निर्देशन से हो रहा था? क्या यह भी कोई गेम बिगड़ गया? जैसा कि डीएसपी देविंदर सिंह ने डांटते हुए जम्मू कश्मीर की पुलिस के डीआईजी को बोला था कि अरे क्यों गेम बिगाड़ रहे हो? क्या गेम था? गिरफ्तारी के वक्त डीआईजी को डांटा था, मत भूलिएगा, एक डीएसपी डीआईजी को डांट रहा है। और आज मैं आपसे पूछूंगा तो आप भी मुझसे पूछेंगे और हम दोनों के पास जवाब नहीं होगा, और सरकार से ना आप पूछेंगे ना सरकार जवाब देगी कि डीएसपी दविंदर सिंह कहां है। Where is DSP Davinder Singh? What is this tool kit going on? Is the same tool kit under which we have no answers on how the RDX reached Pulwama. We lost 40 of our brave hearts. How can we forget that?
How can we forget that you allowed DSP Devinder Singh to go scot-free without any inquiry? And now this. What part of which toolkit is this? आम कश्मीरी पंडित, आम कश्मीरी नागरिक जान गंवा रहे हैं। लगातार टारगेटेड किलिंग्स हो रही हैं। न एक्स सिक्योरिटी, न वाई सिक्योरिटी, न जेड सिक्योरिटी, न Z plus सिक्योरिटी। प्रधानमंत्री जी, क्या हो रहा है ये? सिर्फ आपका नाम कार्ड पे हो पीएमओ तो Z प्लस मिल जाती है। और जिनके नाम की आप दुहाई ले लेकर पूरे विश्व में घूमते हो, कश्मीर में हम ये कर देंगे, ये कर देंगे, फलां कर दिया, ढीकना कर दिया, वहां ये हालत है। घाटी में किस तरह से आतंकी टारगेटेड किलिंग्स कर रहे हैं, ये किसी से छिपा नहीं है। इस पर सवाल उठाना कोई, आप मुझे देशद्रोही नहीं कह सकते, मैं सवाल उठाऊंगा, लेकिन ये ऐसा टूल किट है इस रूलिंग पार्टी का कि जो इनसे सवाल पूछ ले तो वो तो एंटी नेशनल है, और इनके नाम के कार्ड छपवा छपवा के Z plus सिक्योरिटी ले ले तो राष्ट्र प्रथम है। ये कौन सा राष्ट्रहित साध रहे हैं आप? मैं चुनौती देता हूं प्रधानमंत्री को और गृह मंत्री को, हमें बताइए राजनीतिक स्तर पे किसका इस्तीफा लेंगे आप, या आप में से कौन इस्तीफा देगा इस बात पर? यह छोटी बात नहीं है, इसको मजाक में नहीं टाला जा सकता, इस पर तंज नहीं किया जा सकता, इस पर कोई जोक, शेरो शायरी, कवि कुछ कविता कुछ नहीं हो सकती। इस पे सिर्फ और सिर्फ इस्तीफा हो सकता है। हम इस्तीफा मांगते हैं, हम जानना चाहते हैं किसका इस्तीफा आप करवाएंगे। अगर आप थोड़े से भी गंभीर हैं राष्ट्र की सुरक्षा को लेकर, आपके सवाल
पवन सर, चूंकि जेड प्लस सिक्योरिटी को लेकर सवाल खड़े हो रहे हैं, तो क्या आप ये मांग करते हैं कि गृह मंत्रालय और प्रधानमंत्री के ऑफिस ने इस बात को रिव्यू करना चाहिए किन किन लोगों को जेड प्लस सुरक्षा दी गई?
कौन रिव्यू करेगा? वो रिव्यू करेंगे जिन्होंने डॉक्टर मनमोहन सिंह की तो सुरक्षा वापस लेना उचित समझा। राजनीतिक नेताओं का, क्योंकि वो आपके दल में नहीं है, उनकी सुरक्षा तो वापस ले ली। एक रहस्यमय व्यक्ति को जो आपका फटका लिए घूमता है, जो आपको ट्विटर पे सार्वजनिक तौर पे धन्यवाद देता है कि कश्मीर में मुझे सेवा करने का मौका दे रहे हैं प्रधानमंत्री जी, ठग है वो। और ठग तो हम इसलिए कह रहे हैं, हमें मालूम नहीं और क्या-क्या है वो, किस टूलकिट का हिस्सा है वो हमें नहीं मालूम, हम जानना चाहते हैं, देश जानना चाहता है। उसको आप Z plus सिक्योरिटी दे रहे हैं और उसकी गिरफ्तारी की खबर कब तक दबाई? जब तक दबा सकते थे। जब वो मैजिस्ट्रेट के सामने पेश करना पड़ा तब जाकर गिरफ्तारी की खबर सामने आई, खबर तक दबा दी। ये इसलिए चाहते हैं कि मीडिया काबू में रहे ताकि खबरें दबाई जा सकें इस तरह। ये इसलिए चाहते हैं विपक्ष काबू में रहे, जो काबू में नहीं रहे वो ईडी सीबीआई के काबू में रहे, जो उनके भी काबू में नहीं आया उसको एंटी नेशनल कर दें। यह है टूल किट।